Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पुरानी दिल्ली का बहुत ही फेमस Chicken Korma की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है, बस आपको इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है और फिर देखिए आपका Chicken Korma एकदम परफेक्ट बनेगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। Chicken Korma बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक किलो चिकन, जिसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। सबसे पहले हम इसे उस बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हमें कोरमा बनाना है। अब हम इस चिकन की मैरिनेशन कर लेते हैं। मैरिनेशन के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा कप दही। इस रेसिपी में दही की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा लगती है, इसीलिए अच्छे से भर के एक बड़ा कप लें और दही ज़्यादा खट्टी ना हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अच्छे से दो बड़े चम्मच भर के इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट आप ऐड कर दें। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम इसमें ढाई बड़ा चम्मच भर के धनिया पाउडर डालेंगे। ये बहुत ही मेन होता है, इसी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है कोरमे में। बस अब हम इन सभी मसालों को अच्छी तरह से चिकन में मिक्स करके छोड़ देंगे मैरिनेशन के लिए, कम से कम आधे घंटे के लिए। जब तक ये मैरिनेट हो रहा है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने तीन बड़े साइज़ की प्याज ले ली है जिन्हें मैंने छील लिया है। हम इसके जो है पतले पतले स्लाइसेस काटेंगे, बहुत ही बारीक बारीक काट लेंगे, जितना आप बारीक काट सके। मैंने सभी प्याज को भी ऐसे ही काट लिया है। ये देखिए एकदम बारीक कट किया है। आप भी जितना फाइन काट ले उतना बेटर रहेगा, क्योंकि अभी हमें इन प्याज को फ्राई करना है और एकदम क्रिस्पी करना है। मोटी प्याज जो है वो क्रिस्पी नहीं हो पाएगी, बारीक प्याज अच्छी क्रिस्पी होगी और जल्दी फ्राई भी हो जाएगी। अब हमें एक कढ़ाई में तेल ले लेना है, उसे अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। तेल थोड़ा ज़्यादा ही लेना है जिसमें प्याज अच्छी तरह से डूब जाए। शुरू में गैस की फ्लेम को हाई पे रखना है और प्याज डालने के बाद इसे मीडियम पे कर देना है। फिर मीडियम हाई फ्लेम पे हमें इसे चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। फ्रेंड्स ध्यान रहे कि प्याज जले ना, सिर्फ गोल्डन ब्राउन हो। अगर प्याज जल गई तो पूरे कोरमे का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, उसमें कड़वापन आ जाएगा। तो आपको इस बात का बिल्कुल अच्छे से ध्यान देना है कि प्याज जले ना, सिर्फ गोल्डन ब्राउन हो। ये देखिए अच्छी तरह से हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो गई है। इन्हें हम जल्दी से निकाल लेते हैं क्योंकि ये इतनी गर्म होती है कि निकालने के बाद भी और भी ज़्यादा ब्राउन हो जाएगी। ये देखिए एकदम परफेक्ट फ्राई हुई है। इन्हें हम ठंडी होने के लिए छोड़ देते हैं। ठंडी होने के बाद ये एकदम कुरकुरी हो जाएगी। अब हम इसी तेल में सात आठ काजुओं को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। थोड़े मखाने भी फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स अगर आपके पास काजू या फिर मखाने अवेलेबल नहीं हैं तो आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। बस इनसे क्या होगा कि हमारे कोरमे का टेक्सचर बहुत ही अच्छा आएगा और टेस्ट थोड़ा और बढ़ जाएगा, लेकिन अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, स्किप कर सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। ये देखिए हमारी प्याज भी ठंडी हो गई है और एकदम कुरकुरी हो गई है। आप इन्हें हाथों से ऐसे मस लेंगे तो ये बहुत ही आसानी से टूट भी जाएगी।
अब हम इन सभी का एक पेस्ट बनाएंगे। एक मिक्सचर जार लेंगे और इसमें सारे फ्राई किए हुए प्याज हम ऐड कर लेंगे और ये फ्राई किए हुए मखाने और काजू भी ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसमें पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा दरदरा ही बनाएंगे, बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है क्योंकि कौरमे का टेक्सचर जो है थोड़ा सा दानेदार होता है। ये देखिए हमारा पेस्ट पिस चुका है। मैं आपको एक बार टेक्सचर दिखा देती हूँ, इसको कितना रखना है आपको। ये देखिए इतना आपको रखना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करें, हल्का सा दरदरा छोड़ दें। चलिए अब हम कौरमे के लिए एक बहुत ही मेन मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए मैंने लिया है यहाँ पे आधा जायफल, आठ छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, चार लौंग और पाँच काली मिर्च। अब हमें इन्हें पीस करके एक मसाला तैयार करना है। मैं इसे इमाम दस्ते में कूट रही हूँ क्योंकि इसकी क्वांटिटी कम है, मिक्सी में पीस नहीं पाएगा। अगर आपका जार बहुत ही छोटा है और उसमें पिस सकता है तो आप इसे पीस करके एक बारीक मसाला तैयार कर लें। ये देखिए हमारा मसाला पीस करके तैयार है। अब चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। फ्रेंड्स, अब हमने जो चिकन मैरिनेट करके रखा था उसमें हम वो ऑयल ऐड करेंगे जिसमें हमने प्याज फ्राई करी थी। इस ऑयल में प्याज का बहुत ही अच्छा फ्लेवर है जो कि कौरमे का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देगा। आप इसमें दो बड़ी करछी भर करके ऑयल डालें क्योंकि कौरमे में जो है ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही लगता है। जब तक कौरमे में तेल तैरता हुआ दिखाई ना दे तो वो कौरमा लगता ही नहीं है। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने लिए है सात छोटी इलायची, पाँच लौंग, एक छोटा चम्मच जीरा, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो बड़ी इलायची और आठ दस काली मिर्चें। इन सभी को हम चिकन में डाल देंगे और दो तेज़पत्ता डाल देंगे। अब इन सभी को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे हाथों से। मसाले और तेल बिल्कुल अच्छी तरह से चिकन में मिक्स हो जाए उतनी अच्छी तरह से हम इसे मिला लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देते हैं। गैस को मीडियम हाई फ्लेम पे रखें और ये मसाला अच्छी तरह से चिकन में एब्जॉर्ब होने तक इसको पकाएं जब तक ये थोड़ा सूख ना जाए। जब मसाला थोड़ा सूख जाए तो गैस की फ्लेम को लो कर दें और इसे ढक करके कम से कम दस मिनट के लिए पकाएं और बीच-बीच में इसे चलाते जाएं ताकि ये नीचे से जल ना जाए। दस मिनट हो चुके हैं, सभी मसाले अच्छी तरह से चिकन में एब्जॉर्ब हो चुके हैं। ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है, ऑयल भी छोड़ दिया है मसाले ने। अभी ये सेवेंटी परसेंट तक कुक हुआ है। मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और जितना थोड़ा बहुत ये पानी है इसको भी हम पका करके सुखा लेंगे। ये देखिए पानी सूख चुका है। अब हमने जो मसाला तैयार करके रखा था उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है और जब ये पूरा बन के तैयार हो जाएगा ना तो आपका घर बिल्कुल महक जाएगा, बाहर तक इसकी खुशबू जाएगी, इतना टेस्टी ये बनता है। अब हमने जो पेस्ट बना करके तैयार किया था फ्राई वाली प्याज का, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसके साथ इसे मिक्स कर देंगे।
अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट, ये है केवड़ा वाटर। इससे कोरमे में बहुत ही ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है। बाहर जो कोरमा मिलता है उसमें ये ज़रूर से डाला जाता है। अगर आपको सेम टू सेम उन्हीं के जैसे बनानी है तो आप इसे ज़रूर से डालें। बहुत ही अच्छा अरोमा और टेस्ट आता है इससे, एकदम आपका कोरमे का टेस्ट चार गुना बढ़ जाएगा। एक छोटा चम्मच केवड़ा वाटर डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और अब हम इसमें आधा ग्लास पानी डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके ढक करके पका लेंगे दस मिनट के लिए और, ताकि जो हमारा बाकी का बचा हुआ चिकन है इसमें थोड़ी बहुत जो कसर है वो भी अच्छी तरह से पक जाए। धीमी आंच पे पकाना है आपको इसे। ये देखिए दस मिनट हो चुके हैं और कितना अच्छा हमारा chicken korma बनके तैयार हुआ है। सारा ऑयल छोड़ दिया है मसाले ने और बहुत ही अच्छी तरह से ये पक चुका है और खुशबू तो इतनी ज़बरदस्त आ रही है कि पूरा घर महक उठा है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म। फ्रेंड्स, आप इसे रोटी या फिर नान किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और यकीन मानिए कि ये इतना ज़्यादा डिलीशियस बना है कि आपने एक बार इस मेथड से इसे बना के खा लिया तो आप हमेशा ऐसे ही बनाएंगे। सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो फ्रेंड्स, आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए।
चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाती रहूँगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।